Hello friends, welcome to my channel Science Learners. Today I brought this uh, video for telling you कि हाँ जिन्होंने एग्ज़ाम अभी देना है जिस जिनका D Pharma सेकेंड ईयर जिनका एग्ज़ाम ट्वेंटी सेकेंड अगस्त से होने वाला था उनका चांसेस बहुत है कि अब उनका एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो जाएगा जबकि कोई ऑफिशियल अभी इंफॉर्मेशन नहीं आई है। बस जो हमारे तरफ से जो स्टाफ्स गए हैं रिवैल्यूएशन के लिए तो उनको ये इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि ट्वेंटिथ ट्वेंटिथ अगस्त तक उनको इवैल्यूएशन अपना कंप्लीट कर लेना है। तो इसके हिसाब से ये देखा जा रहा है कि क्योंकि ट्वेंटिथ अगस्त से आपका इवैल्यूएशन ही ख़त्म होगा और दो दिन बाद या बोले एक दिन के बाद ट्वेंटी सेकेंड अगस्त से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है। तो ये बहुत ही मैनेजेबल नहीं है कि वही स्टाफ फिर आपका एग्ज़ाम कंडक्ट हो और एज ए इन्विजिलेटर्स आएँ। तो उन तो ये चांसेस है कि आपका बहुत ये अभी एग्ज़ाम जो ट्वेंटी सेकेंड अगस्त दिया जा रहा है वो पोस्टपोन्ड हो। फिर भी हमें वो मान के नहीं चलना है, हमें अपना अच्छा से अच्छा बेस्ट देने के लिए अभी भी परेशान ना हो कि अभी टाइम नहीं है, उसके लिए आप प्रिपरेशन करें। तो आज मैं इस वीडियो के साथ साथ इस इंफॉर्मेशन के साथ साथ एक और चीज़ आपके लिए लेकर के आई हूँ कि आ, मैं आपके लिए एग्ज़ाम से रिलेटेड जो कि आपका कॉलेज है उसके थोड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आई हूँ जो कि मुझे कॉलेज में मिला। और ये क्वेश्चन जो है इम्पोर्टेंट है, ये रिपीटेड क्वेश्चंस है। अगर इसको आप फॉलो करेंगे तो आप कम समय में भी आप एटलीस्ट जिन्होंने जिन किसी वजह से आप पढ़ नहीं पाए तो आप कंप्लीट कर सकते हैं, आप पढ़ सकते हैं। तो जल्दी से ये आप यहाँ का क्वेश्चंस देख लीजिए, कॉलेज के क्वेश्चंस हैं। जैसे कि ये सेकंड क्वेश्चन दिया है कि what is bioavailability, write the factors. Third is write a note on a following with the classification. तो ये टाइम बहुत लगेगा और ये वीडियो भी लंबा जाएगा, तो इसलिए आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें और इसी के ही पीडीएफ वगैरह जो नेक्स्ट आपको ये स्लाइड दिख रहा है इसमें क्या है आपको क्वेश्चन विद आंसर मिलेगा। जैसे फॉर एग्जांपल फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है कि discuss the route route of the drug administration with the advantage and disadvantage. तो ये भी मैं जस्ट आपको एज अ फर्स्ट स्लाइड आपको दिखा रही हूँ कि इस तरह से आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर मिल जाएगा और इसका पीडीएफ आपको जो है वो नीचे दिए हुए लिंक में आपको जा कर के डाउनलोड कर लेना है। तो आपको ये फ़ायदा मिलेगा कि आपको ज़्यादा आपको एनालिसिस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी लास्ट टेन ईयर्स में कौन कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट थे और उसका आंसर कैसे लिखना है। यहाँ पे स्पेसिफिक आंसर दिया हुआ है विद इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, आप डाउनलोड करके आप पढ़ना शुरू करें। एटलीस्ट इतना भी आप लिख करके आएंगे तो आप ईजिली पास हो पाएंगे, क्योंकि आपको पास होने के लिए फोर्टी परसेंट चाहिए, जिसमें से ट्वेंटी मार्क्स तो इंटरनल सेशनल हो जाता है, उसमें से एटलीस्ट एटीन नाइनटीन कॉलेज वाले से मतलब मिल ही जाता है आपको एग्ज़ाम देने पे, और वहाँ पे ट्वेंटी टू से ट्वेंटी फाइव तक आपको स्कोर करना रहता है, जो कि कोई ज़्यादा मार्क्स नहीं है। फिर भी जो बच्चों के पास अभी बुक्स अवेलेबल नहीं थे या नोट्स नहीं अवेलेबल थे, उनके लिए मैं ये प्रोवाइड करा दे रही हूँ ताकि आप ये पढ़ करके आप एग्ज़ाम्स अच्छे से दे करके पास हो हो जाएंगे। और न्यू अपडेट के लिए आप मेरे चैनल sciencelearners से बने रहें और जो भी मैं आजकल जो अपलोड कर रही हूँ उसको आप डाउनलोड करते जाएं और अपना प्रिपरेशन जारी रखें। उसके लिए ये ना सोचें कि अब पोस्टपोन्ड होगा या नहीं होगा, वो टेंशन छोड़ करके सिर्फ और सिर्फ सिर्फ अपना फोकस पढ़ाई पे रखें। Till then take care.